हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs का महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के हम आए हैं और आप लोग कॉपी कलम उठा करके उसे नोट डाउन करते चलिए। शुरू करते हैं। हरियाली महोत्सव। दोस्तों, मैंने पहले ही आप लोगों को बताया कि जहां पर ग्रीन शब्द आए, हरियाली शब्द आए, आप समझ जाइए कि वह पर्यावरण को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। पर्यावरण को ध्यान में रख करके किया जा रहा है। अगर पेड़ लगते हैं तो इससे कितने फायदे? पहले चीज तो बारिश होगी, बारिश होगी, कृषि बेहतर होगा, कृषि बेहतर होगा, उद्योग बेहतर होगा, उद्योग बेहतर होगा तो रुपया खूब होगा, रुपया खूब ज़्यादा होगा तो अर्थव्यवस्था विकसित होगी, अर्थव्यवस्था विकसित होगा तो देश विकसित होगा, देश विकसित होगा तो हम विकसित होंगे। साथियों, एक पेड़ लगाने से इतना फायदा, एक बारिश से इतना फायदा। दूसरी चीज़, स्वच्छ हवा। स्वच्छ हवा से हम बीमार कम पड़ेंगे, बीमार कम पड़ेंगे तो दवा नहीं खाएंगे, दवा नहीं खाएंगे तो पैसा बचेगा, पैसा बचेगा तो हम कोई अच्छी वस्तु खरीदेंगे, अच्छी वस्तु खरीदेंगे और शिक्षा पे पैसा लगाएंगे। बच्चा शिक्षित होगा तो रोज़गार मिलेगा और रोज़गार मिलेगा तो जीवन स्तर ऊपर उठेगा। साथियों, बीमार बीमार कम होंगे। साथियों, पेड़ का मैंने केवल दो महत्व बताया और इतने फायदे, तो सोचिए कि पेड़ से कितने और फायदे होते हैं, बहुत फायदे। अतः हरियाली महोत्सव जो हमारे देश में मनाया जा रहा है, उसको ध्यान में रख करके हम सभी का दायित्व है कि कम से कम दो से चार पेड़ हर भारतीय को लगाना चाहिए। और अगर दो से चार पेड़ हर भारतीय लगाएगा तो हमारा देश पर्यावरण में काफ़ी अच्छा योगदान देगा। तो साथियों, हरियाली महोत्सव 2022 का आयोजन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा किया गया। पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा किया गया है और यह 8 जुलाई को किया गया।
8 जुलाई 2022 को हरियाली महोत्सव का आयोजन किया गया और इसे पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा अमृत महोत्सव के अमृत महोत्सव के तहत किया गया है। यह आयोजन या महोत्सव अमृत महोत्सव के तहत किया गया है और यह दिल्ली के दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत दिल्ली में इसका आयोजन किया गया हरियाली महोत्सव का। हरियाली महोत्सव का आयोजन दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में किया गया और इसमें ये बात ध्यान में रखा गया कि वर्तमान के साथ साथ वर्तमान के साथ साथ भविष्य के पीढ़ियों भविष्य के पीढ़ियों को भी सुरक्षित रखना, उनके जीवन को सुरक्षित रखना। और जागरूक करना जागरूक करना और पेड़ के महत्व को बताना, जागरूक करना और पेड़ के महत्व को बताना इसका उद्देश्य है कि एक वृक्ष का, एक पेड़ का क्या महत्व होता है, इसे भविष्य के पीढ़ियों को ध्यान में रख करके, पीढ़ियों को ध्यान में रख कर किया गया। साथियों, इसमें यह भी बताया गया कि इसके तहत वृक्षारोपण वृक्षारोपण अभियान चलाया जाएगा, वृक्षारोपण अभियान चलाया जाएगा और एक ऐसा आयोजन किया जाएगा किया जाएगा जिससे पर्यावरण को पर्यावरण को समझने में जनता सक्षम हो सके और पेड़ लगाए। साथियों, अगर किसी भी चीज़ को आप हर जनता तक पहुंचाना चाहते हैं, हर नागरिक तक पहुंचाना चाहते हैं, तो हमारा आपका दायित्व है कि ये तो नुक्कड़ नाटक, कोई आयोजन, कोई सम्मेलन, इस तरह के अगर हम प्रचार करेंगे तो हम ज़रूर अपने लक्ष्य में प्राप्त होंगे। साथियों, किसी देश का अगर कोई राजनेता या कोई प्रधानमंत्री या पूर्व प्रधानमंत्री अगर नहीं रह जाता है तो साथियों उसकी भरपाई नहीं हो सकती। और अगर उसके संबंध किसी अन्य देश से बेहतर हों, उसके संबंध को सुधारा भी हो, आगे बढ़ाया भी हो, एक मित्रवत रहा हो, अगर वह नहीं रह जाता है तो इस तरह का कष्ट एक पुत्र की भांति, एक भाई की भांति, एक मित्र की भांति, एक पिता की भांति होता है। तो साथियों, जापान हमारा एक ऐसा मित्र देश है जिससे हमारे आर्थिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक, अन्य प्रकार के जितने भी संबंध हैं, कूटनीतिक बेहतर हैं। और इस संबंध को बेहतर करने में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय शिंजो अबे जी का काफ़ी योगदान रहा है। हाल ही में जब वो एक सभा को संबोधित कर रहे थे तो उन्हें गोली मार दिया गया। साथियों, जब किसी ऐसे नेता का, एक ऐसे राजनेता का कोई ऐसी घटना हो जाती है तो उसके अपने देश के साथ-साथ उसके मित्र देश भी काफ़ी कष्ट से गुजरने लगते हैं। वो हमारे देश के एक ऐसे मित्र थे जिसकी भरपाई शायद अब हो पाए। शिंजो अबे जी जब इस दुनिया में नहीं रहे तो उनके देश में राष्ट्रीय शोक मनाया गया। साथ ही हिंदुस्तान में भी 9 जुलाई को एक दिवसीय राष्ट्रीय शोक मनाया गया और ये सम्मान के वो हकदार भी थे।
किसी एक नेता को ना ध्यान में रखा जाए, एक देश की सांस्कृतिक गतिविधि को देखा जाए तो साथियों जापान से भारत के बहुत गहरी सांस्कृतिक गतिविधियां हैं, सांस्कृतिक संबंध बहुत पुराने हैं, जो कि अब यहाँ पे उसी बता पाना मुश्किल होगा। लेकिन चलते हैं सीधे टॉपिक पर कि क्या ऐसा कारण रहा है जो उन्होंने उन्हें याद किया जाता है। साथियों 8 जुलाई को, 8 जुलाई को जब वो सभा को संबोधित कर रहे थे, उन्हें गोली मारी गई और वो इस दुनिया में नहीं रहे। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने शोक व्यक्त किया और उनके सम्मान में 9 जुलाई को राष्ट्रीय शोक मनाया, राष्ट्रीय शोक मनाया। साथियों, शिंजो अबे जी को केवल इसलिए नहीं याद किया जाता है कि वो जापान के प्रधानमंत्री ही थे, उन्हों उन्हें अर्थव्यवस्था में बेहतर पकड़ भी थी। वो जानते थे कि किसी देश की अर्थव्यवस्था को, देश की अर्थव्यवस्था को कैसे उठाया जाए। तो उन्होंने एक ऐसी अवधारणा दिया जिसे कहा जाता है आबेनॉमिक्स। आबेनॉमिक्स का मतलब होता है कि शिंजो अबे जी ने जो अर्थव्यवस्था के बारे में बताया है वही है आबेनॉमिक्स। आबेनॉमिक्स के अंतर्गत बताया गया कि देश में धन की आपूर्ति कैसे हो, देश में धन की आपूर्ति कैसे हो और कैसे इसे बढ़ाया जाए, कैसे इसे बढ़ाया जाए, सुधारों को कैसे लागू किया जाए, सुधारों को कैसे लागू किया जाए, सरकारी खर्च को कैसे बढ़ाया जाए, सरकारी खर्च को कैसे बढ़ाया जाए। तो साथियों, जो अबेनॉमिक्स है, अबेनॉमिक्स में शिंजो अबे जी ने धन की आपूर्ति को बढ़ाने की बात कही है, सुधारों को कैसे लागू करें इसकी बात कही है, सरकारी खर्च कैसे बढ़ाया जाए इसकी बात कही गई है, और सबसे जो मुख्य बात है कि अबे जी जापान के सर्वाधिक समय तक प्रधानमंत्री रहने वाले रहे हैं। कहा जाता है कि 2006 और 7 में ये पीएम थे और उसके बाद में 2012 से 2020 तक ये पीएम रहे हैं। और इसी सिलसिले में, इसी दौर में ये भारत के गणतंत्र दिवस परेड में, गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि के तौर पर, मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होने वाले, शामिल होने वाले जापान के पहले, जापान के पहले प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री थे, शामिल होने वाले पहले प्रधानमंत्री थे। साथियों, 2020 तक, 2012 से 20 तक वहाँ के पीएम थे जापान के। इन्होंने अबेनॉमिक्स की अवधारणा भी दिया था। आर्थिक नीति को सेट करने के संदर्भ में इन्होंने बताया कि किसी देश की धन कैसे बढ़ाया जाए, सुधारों को कैसे लागू किया जाए, देश की अर्थव्यवस्था में जो सरकारी धन है कैसे बढ़ाया जाए, सरकारी खर्चे कैसे बढ़ाए जाएं, और सबसे बड़ी चीज़ वो देश के कूटनीतिक आधार को मजबूत करने में काफ़ी माहिर थे। और साथियों, इसी के तहत इस क्लास को मैं समाप्त करता हूं और आप लोगों से निवेदन करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कोई सलाह हो तो कमेंट भी करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।